नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
बॉलीवुड की मौजूदा टॉप एक्ट्रेसेस में से एक दीपिका पादुकोण आज 38 साल की हो चुकी है। कभी बचपन में लिवाइस की एक जीन्स खरीदने का सपना देखने वाली दीपिका आज उसी कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर है। 16 साल के एक्टिंग करियर में उनचालीस फिल्में कर बावन बड़े अवार्ड अपने नाम करने वाली दीपिका हर नई फिल्म के साथ एक कंट्रोवर्सी में फंस जाती है, चाहे वो गोलियों की रासलीला, रामलीला की टाइटल कंट्रोवर्सी हो, पद्मावत को लेकर नाक काटने पर इनाम रखने की कंट्रोवर्सी हो या फिर पठान से जुड़ी भगवा बिकनी। बड़े विवादों के बावजूद दीपिका की ये तीनों ही फिल्में ब्लॉकबस्टर साबित हुई। दीपिका पादुकोण के पिता Prakash Padukone famous tennis player थे, जिनका उठना बैठना कई सेलिब्रिटीज के साथ होता था। एक बार आमिर खान ने प्रकाश पादुकोण को सपरिवार अपने घर बुलाया था। दीपिका अपने माता-पिता और बहन के साथ आमिर के घर पहुंची। उस वक्त आमिर खाना खा रहे थे। तेरह साल की दीपिका उनके सामने ही बैठी थी, लेकिन खाने में व्यस्त आमिर ने उनसे एक बार भी नहीं पूछा कि क्या उन्हें भूख लगी है। दीपिका को जोरों से भूख थी, लेकिन वो खामोश बैठी रही। ये किस्सा खुद दीपिका पादुकोण ने सोशल मीडिया पर शेयर किया है। करियर के पीक पर होने के बावजूद दीपिका पादुकोण डीप डिप्रेशन में थी। उन्होंने लोगों से मिलना और घर से निकलना भी कम कर दिया था। उन्हें सिर्फ सोते रहना अच्छा लगता था, क्योंकि उनका मानना था कि ये उनके बचने का एक तरीका था। अकेले रहते हुए कई बार वो मरने का प्लान भी करती थी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।